हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है test iq में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे work done in isothermal process. Friends, जैसा कि आपको पता है, इससे पहले हम Workdone जो है ओपन सिस्टम क्लोज सिस्टम क्या होता है वो डिस्कस कर चुके हैं। कांस्टेंट वॉल्यूम, कांस्टेंट प्रेशर और एडियाबैटिक, तीनों प्रोसेस का हम अलग-अलग वीडियोस में Workdone निकाल चुके हैं। और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्लोज सिस्टम और ओपन सिस्टम के लिए isothermal process जब होता है तब Workdone का फॉर्मूला क्या होता है वो हम डिस्कस करेंगे। तो पिछले वीडियो यदि आपने नहीं देखे हैं तो आप लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो Thermodynamics की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको, तो वहाँ से आप सारे वीडियो सीक्वेंस से ज़रूर देखना है। अब यहाँ पे देखिए, आइसोथर्मल का आप मतलब आप सभी को पता है, आइसोथर्मल का मतलब क्या होता है, यानी कि हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट है। अब यहाँ पे देखिए कुछ एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, the expression of close system and open system work for the isothermal process is same. देखिए हमने जितने भी सिस्टम डिस्कस किए, चाहे कांस्टेंट वॉल्यूम, कांस्टेंट प्रेशर हो, चाहे एडियाबैटिक हो, हमने क्लोज सिस्टम के लिए Workdone का फॉर्मूला अलग निकाला और ओपन सिस्टम के लिए अलग निकाला। लेकिन यहाँ पे दिया गया है कि आइसोथर्मल जो प्रोसेस होता है वहाँ पे Workdone जो है ओपन सिस्टम और क्लोज सिस्टम के लिए Workdone सेम होता है। ऐसा क्यों, अभी हम डिस्कस करते हैं। आप सभी को पता है हमारा जो आइडियल गैस इक्वेशन होता है वो क्या होती है, पीवी बराबर एम आर टी, पीवी बराबर एम आर टी। अब प्रोसेस कैसा है, आइसोथर्मल, यानी कि टी हमारा क्या है, कांस्टेंट है, और एम आर दोनों वैसे भी कांस्टेंट है, यानी कि पीवी की वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। अब हम क्या करते हैं, इसका डिफ्रेंसिएशन। जब हम डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो एक बार एक को कांस्टेंट मानेंगे, दूसरे का डिफ्रेंसिएशन करेंगे, फिर दूसरी बार इसका रिवर्स करेंगे। जैसे कि P मैंने कांस्टेंट माना और V का मैंने डिफ्रेंसिएशन किया तो क्या हो जाएगा, dV, प्लस इस बार मैंने V को कांस्टेंट माना और P का मैंने डिफ्रेंसिएशन किया तो dP बराबर कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो होता है, ये आप सभी को पता है। अब हम एक टर्म को उधर लेके जाएंगे, P dV बराबर माइनस वी डी पी। मैं इसका इंटीग्रेशन दोनों तरफ कर देता हूँ तो P dV बराबर माइनस का वी डी पी। अब यहाँ पे आप ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि ये जो हमारा है ये क्या है, work done for the closed system, और ये किसका है, ये work done by the open system. यानी कि जब हमने क्या माना, टेम्परेचर हमारा कांस्टेंट है, यानी कि प्रोसेस कैसा है, आइसोथर्मल, तो हमारा जो Workdone क्लोज सिस्टम का और ओपन सिस्टम का Workdone सेम आ गया। तो हमको क्या है, ओपन सिस्टम और क्लोज सिस्टम के लिए अलग-अलग Workdone का फॉर्मूला याद नहीं रखना है, हमको दोनों के लिए सेम ही याद रखना है। अब यहाँ पे देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए है, कई बार जैसे कि फॉर एग्जांपल SSC JE mains में आपको ये पूछ सकते हैं कि For for the close system and open system isothermal is same, explain. यानी कि आपको मेंस के अंदर एक तीन चार नंबर का क्वेश्चन दे सकते हैं, तो आप ऐसे करोगे तो आपको ईजिली तीन से चार नंबर मिल जाएंगे जितने भी नंबर का होगा। अब हम डिस्कस करते हैं कि isothermal process में Workdone कैसे निकलेगा। अब हम बात करते हैं Workdone जो होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, P D V, P D V. अब यहाँ पे सिंपली हम क्या करते हैं, पी वी बराबर क्या है, कांस्टेंट है, तो यहाँ पे मैं P की वैल्यू लिख देता हूँ C अपॉन we. तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा W बराबर C अपॉन we, मैं C को बाहर लिख देता हूँ, अपॉन we आ जाएगा, ठीक है, और ये आपका डी वी हो जाएगा। अब सिंपली आपको क्या करना है, वन अपॉन we का इंटीग्रेशन करना है। तो W बराबर C और V जो है कहाँ तक जाएगा, we one से लेके we to तक, और वन अपॉन एक्स उसका इंटीग्रेशन क्या होता है, log x होता है, ये आप सभी को पता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, log v और we one से we to, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए W बराबर C log V two minus log V one हो जाएगा। अब आप सभी को पता है log a minus log b बराबर होता है log a upon b। ये मैथमेटिक टर्म जो है, जितने भी फॉर्मूले हैं ये आप सभी ने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़े होंगे तो आप इजीली समझ गए होंगे। तो Workdone का फॉर्मूला हो जाएगा C L N V two by V one, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस करेंगे, मैं अगले पेज में आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो Workdone का फॉर्मूला आया है हमारे पास C L N V two by V one. अब अभी हमने डिस्कस किया था पी वी बराबर कांस्टेंट, तो पी वन वी वन बराबर पी टू वी टू, या मैं कह सकता हूँ V two upon V one बराबर क्या लिख सकता हूँ, P one by P two. तो मैं यहाँ पे ये भी तो लिख सकता हूँ डब्ल्यू बराबर C L N P one by P two, तो ये भी सही है, ये भी सही है। अब आप सभी को पता है पी वी बराबर क्या होता है, पी वी बराबर एम आर टी, टी यहाँ पे कांस्टेंट है तो पी वन वी वन बराबर पी टू वी टू बराबर एम आर टी वन कह दो या फिर एम आर टी टू कह दो, बराबर क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। तो अब मैं Workdone का फॉर्मूला जो है इस सी की जगह मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, यानी कि पी वन वी वन लिख दिया मैंने, L N V two by V one भी लिख सकता हूँ, या फिर P one by P two भी लिख सकता हूँ और यहाँ पे पी वन वी वन की जगह पी टू वी टू भी लिख सकता हूँ। यानी इस सी की वैल्यू आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो हमारा जो फाइनल जो एक्सप्रेशन है वो ये आपको याद रखना है फॉर isothermal process, यानी कि हमारा टी यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यहाँ पे समझ में आया होगा कि कांस्टेंट टेम्परेचर के अंदर यानी कि isothermal process के अंदर Workdone कैसे निकालते हैं और क्लोज सिस्टम और ओपन सिस्टम के लिए Workdone सेम होता है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.